बताएं कुशल।
सर स्टॉक का नाम है Zensar Tech. अब मैं आपको यही कह रहा था कि gaming से जुड़े हुए जो भी काउंटर्स हैं वो तो फोकस में रहेंगे ही, पर मैं और एक चीज वंडर कर रहा था कि गेम्स खेलने के लिए आपको ऐप्स चाहिए और ऐप्स के लिए कोडिंग होनी जरूरी है। तो जब कोडिंग होती है तो डेफिनेटली IT कंपनियों का रोल इसमें आता है और gaming इन पर्टिकुलर में किसका सबसे ज्यादा इंटरेस्ट है वो है Zensar Tech. और डेफिनेटली मुझे ये लग रहा है कि Zensar Tech इसलिए भी क्योंकि मैं ट्विटर पे सर्च करना शुरू किया और 2010 में इन्होंने ये चीज क्लियरली हाईलाइट की है। आप देख भी सकते हैं इनके पेज पर जाकर कि Zensar selected by Activision Publishing to provide application support development services, ऐसा उन्होंने अपने जो ट्विटर हैंडल है उस पर यह कहा है 17 जून 2010 को। बट डेफिनेटली जिस तरह से यहां पर 2010 की बात है, उसके बाद gaming के साथ इनका जो कनेक्शन है वो कितना बड़ा है और कितना जुड़ा हुआ है, उस पर जो एक्टिव जो रिसर्च है वो मैं आपके सामने रख रहा हूं। तो ये ट्विटर पे आपको तो मिल जाएगा, बट ये जो कनेक्ट है gaming को लेकर वो Zensar Tech का कंटिन्यूअसली बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। सबसे पहले आप देखिए यहां पर 2010 के बाद जो मैं डेटा निकाल पाया हूं उसमें 2016 यानी कि 19 सितंबर 2016 को मैनेजमेंट ने यह कहा है कि ज़ेंसार के पास गेम टेस्टिंग का बड़ा अनुभव है। तो जाहिर सी बात है कि यहां पर अगर 2010 में इन्होंने ये एक्टिविजन पब्लिशिंग के साथ ये करार किया है और ये एक्चुअली अपनी वेबसाइट ट्विटर हैंडल पर बता रहे हैं, तो डेफिनेटली यहां पर इनके लिए काफी बड़ा पॉजिटिविटी बन सकती है, क्योंकि यहां पर ये ऑलरेडी बोल रहे हैं कि इनके पास ये चीज का एक्सपीरियंस है। तो जो भी कोई गेम डेवलपर होता है उसको टेस्टिंग करनी भी जरूरी होती है गेम्स की, और गेम टेस्टिंग एनवायरनमेंट में Zensar Tech की बादशाहत है। आप देखिए यहां पर इन्होंने कंसोल, मोबाइल, पीसी और ऑनलाइन गेम्स के लिए end to end testing platform create कर लिया है। एक सेंटर ऑफ एक्सीलेंस जो है यहां पर 2016 में इन्होंने इस चीज की बात की थी। यही नहीं, मैं वो, मैं ये सोच रहा था कि 2016 में तो इन्होंने ये बात कर दी है, पर 2021 का क्या? तो 2021 में भी मैंने रिसर्च की और Q one F Y twenty one की यहां पर एनालिस्ट को जो इन्होंने प्रेजेंटेशन दी थी वहां पर इन्होंने क्लियरली कहा है कि ऑनलाइन gaming लीडर के लिए इन्होंने कस्टमाइज्ड gaming स्टूडियो बनाया है। तो डेफिनेटली Zensar Tech का जो कनेक्शन है यहां पर पॉजिटिविटी के साथ gaming एनवायरनमेंट में है, और प्रति गेम्स को बनाने के लिए यहां पर कंपनी जो भी टेस्टिंग एनवायरनमेंट आपको देती है, चाहे वो एक्टिविजन पब्लिशर्स हो या कोई और gaming कंपनी, उनको जो ऑपरेशनल एफिशिएंसी आती है, उनका कुल खर्च एक गेम बनाने का 30% रिडक्शन जो है Zensar Tech ने किया है। साथ ही आप देखिए 50 से ज्यादा गेम Zensar Tech खुद भी डेवलप कर चुकी है और 100 से ज्यादा गेम्स को ये ऑलरेडी सपोर्ट कर रही है। तो हर एक पैमाने पर, हर एक फ्रंट पर gaming एनवायरनमेंट को क्रिएट करने के लिए, उसको टेस्ट करने के लिए Zensar Tech ने अपनी बादशाहत कायम कर दी है।
मतलब आप ये कह रहे हैं कि अगर किसी को भी गेम लॉन्च करना है, कोई भी कंपनी को, तो ज़ेंसार टेक्नोलॉजी, अब आपका ज़ेंसार, हम तो ज़ेंसार टेक्नोलॉजी वाले हैं, <laughs> मैं जैन साहब और सेठी साहब, सेठी साहब और जैन साहब की लिस्ट में लगातार रहा है, बार बार ये स्टॉक रिकमेंडेशन लिस्ट में रहा है।
करेक्ट। हम्म,
तो अगर किसी को गेम लॉन्च करना है तो उसकी जो टेस्टिंग वगैरह जो करानी है वो ज़ेंसार टेक्नोलॉजी उसमें नंबर वन है।
यस।
दस हजार करोड़ का ही मार्केट कैप है इसका, और जो कंपनी बिकी है उसका कितना है?
<laughs> मैं तो डील को देख के मेरे को और कुछ सूझा ही नहीं सर।
पांच लाख करोड़, पांच लाख करोड़ की कंपनी, gaming बनाने वाली कंपनी और gaming की टेस्टिंग करने वाली कंपनी सिर्फ दस हजार करोड़ की, बहुत नाइंसाफी है ना, वो गजब।
पांच लाख करोड़। <laughs> बहुत नाइंसाफी
मतलब ओपनिंग आप सोचिए इस स्पेस में क्या रेवेन्यू आगे आ सकते हैं, और ये ऑलरेडी कर रहे हैं ये काम काफी समय से,
ऑलरेडी काम कर रही हैं सर। और ये तो कंटिन्यूअस, मैं वही टाइमलाइन देख रहा था कि 2010 का ट्विटर ट्वीट था, उसके बाद यहां पर फॉलोअप क्या होता है और किस हिसाब से Zensar Tech उस पर काम कर रही है या नहीं कर रही है, उसको हमने वेरीफाई किया आपके सामने।
गजब। ओके, तो पूरी रिसर्च के साथ और पूरे डेटा के साथ, और अभी हमारे टीम में अरमान भी हमें एक वो भेजे हैं, उन्होंने एनुअल रिपोर्ट निकाल कर उसमें से भेजा है कि जेंसार टेक्नोलॉजी की एनुअल रिपोर्ट में उन्होंने लिखा है कि इसको लेकर gaming बिजनेस को लेकर उन्होंने ऑलरेडी Microsoft के साथ पास्ट में करार किया हुआ है।
तो वो Microsoft ने ही एक्वायर किया एक्टिविजन को, एक्वायर एब्सोल्युटली।
और Microsoft ने एक ये ये एक और इंटरेस्टिंग चीज है ये कि Microsoft के साथ पहले ही जेंसार एक बार करार कर चुका है, हो सकता है कंटिन्यू भी हो, पुरानी एनुअल रिपोर्ट में नजर आ रहा है।
हम्म हम्म हम्म
और Microsoft ही एक्टिविजन, क्या एक्टिविजन को, गजब।
ActivisionBlizzard को एक्वायर किया।
दीप, इसमें कुछ जोड़ेंगे आप? इंटरेस्टिंग चीज आती दिख रही है तो।
बिल्कुल सर, जेंसार का ऑलरेडी Microsoft के साथ करार है। इनफैक्ट बाकी ग्लोबल मेजर्स के साथ भी इन्होंने पार्टनरशिप करी हुई है, उसका भी इनको फायदा मिलते हुए दिखेगा। और जैसा कुशल कह रहे थे, gaming में बैक टेस्टिंग एक बहुत बड़ी चीज होती है, तो वो बैक टेस्टिंग का फायदा इनकी तरफ डेफिनेटली आते हुए दिखेगा। Percentage wise sir market cap से करना मुश्किल है, पांच लाख करोड़ के सामने दस हजार करोड़ वो डेसिमल्स निकल कर आएंगे, बट डेफिनेटली अपॉर्चुनिटी वाइज बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है सर। तो आने वाले समय में मेटावर्स जब ये आएगा, वेब 3.0 आएगा, तो ये एक बहुत ही बड़ी अपॉर्चुनिटी होगी जो इस समय बाजार फिलहाल नहीं जान पा रहा है। तो नजर रखेंगे इन काउंटर्स।